Now, in EBS, we are going to learn second chapter, keeping clean. Keeping clean means, हम लोग अपने आपको साफ रखते हैं. किस प्रकार साफ रखते हैं, यह आगे देखेंगे. We must take care of our body. हम लोगों को अपने सरीर का ध्यान रखना चाहिए. To keep our body clean, we should do the following things. अपने आपको साफ रखने के लिए, हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए. सबसे पहले यह picture देखो, और ध्यान से देखो. Brush our teeth twice daily. हम लोग को प्रतिजिन दो बार brush करना चाहिए. एक सो कर उड़ते हो उस समय और एक बार जब सोने जाते हो तब दो बार जरूर brush करना चाहिए. Second, take bath daily. हम लोगों को प्रतिजिन नहाना चाहिए. जैसा कि picture में देख रहे हो, यह बात कर रहा है. इस तरह तुम लोगों को भी प्रतिजिन याद करके stand करना चाहिए. Com our hair regularly. जब जरूरत पड़े, तो अपने बाल में कंगी करना चाहिए. जब भी बाल उलग जाए, हर हमेशा बाल में कंगी करना चाहिए. फोर्थ में यह क्या कर रहा है? अपने नाखुन को काट रहा है. Cut our nails regularly. फिफ्थ में यह क्या कर रहा है? हमेशा खाने के पहले और खाने के बाद, हाथ को जरूर अच्छे से धोना चाहिए. और इसके अलावा, जब दीन भर में जरूरत पढ़ जाए, तब भी बीद बीद में हाथ को जितना अधिक से अधिक धो सके, हमेशा अच्छे प्रकार धोते रहना चाहिए. वस आवर हैंड्स मैनी ताइम्स, सेक्स्थ, से इन दा पिक्चर, वाट बॉइल दुए, ब्लो आवर नोस रेगुलरली, एक दिन में कई बार अपने नाग को साफ करना चाहिए. I think you must have understood this page. Now the next page, page 12. We need different things to keep ourselves clean. हम लोगों को अपने आपको साफ करने के लिए कई चीजों की जरूरत पड़ती है. Bathing is the best way to keep ourselves clean. Nahana सबसे अच्छा तरीका है अपने आपको साफ रखने के लिए. We use soap and water to wash away the dirt on our body. हम लोग साबून और पानी का इस्तेमाल करते हैं अपने आपको साफ रखने के लिए और अपने सरीर को भी साफ रखने के लिए. Then we use clean towel to wipe our body. उसके बाद हम लोग साफ तॉलिय का इस्तेमाल करते हैं अपने सरीर को पोचने के लिए. We use tooth brush and toothpaste to clean our teeth. सुबह साम हम लोग दो बाद brush करते हैं और उस समय tooth brush और tooth paste का इस्तेमाल करते हैं. Tooth paste, tooth brush में लगा लेते हैं उसके बाद अपने दादों को साफ करते हैं. We use hanky to bloom our nose and clean it. जब हम लोगों को अपने नाग साफ करने का जरूरत होता है तो हम लोग अपने रूमाल का मदद जरूर लेते हैं और नाग साफ करते हैं. We use comb and brush to keep our hair tidy. हम लोग अपने बाल को साफ करने के लिए और सुल्जा हुआ रखने के लिए कंगी और brush का मदद लेते हैं. We cut our nails short with a nail cutter और जब जरूरत पड़े नाखुन बड़ा हो जाए तो हम लोग nail cutter का इस्थिमाल करते हैं अपने नाखुन को छोटा रखने के लिए. यह सारी बाते आप लोग पहले से जानते थे फिर भी मैं एक बार revise कर दी. This is how we can keep our body clean to stay fit and healthy. This is only the way how to keep our body clean and stay fit and healthy. इसके बाद आगे exercise दिया हुआ है वो आप लोग कल fill in the blanks और circle the correct words to form meaningful sentences बना कर लाईएगा. Thank you.